उम्मीद है कि आप लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं और क्लासें बेहतरीन तरीके से चल रही हैं। इसके पहले जो भी चली थी वो भी आपने देखा था और इस क्लास में भी आप पूरे जोश और जुनून के साथ जुड़े हैं। बहुत से साथी जुड़े हैं जिनके कमेंट्स हमें दिख रहे हैं, उनका कमेंट हम पढ़ेंगे आधा मिनट में। पहले बात करते हैं कि आज क्या कुछ होने वाला है। पहली बात तो आज आपका क्लास नंबर है 31। क्या है ये? लाइव नंबर 31 है। इसमें क्या क्या पढ़ना है? कल आप लोगों ने त्रिभुज शुरू किया था, तो पहले एक बार कमेंट करके सभी ये बताओ कि त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं। कल मैंने बताया था, और उनके नाम क्या क्या हैं ये भी कल मैंने बताया था। तो आप लोग एक बार बताइए त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं नाम सहित। साथियों एक छोटा सा मुझे सवाल बताइए, वो ये है कि <clears throat> 95 degree का जो कोण है ये अधिक कोण है कि न्यून कोण है? जल्दी से सभी साथी कमेंट करेंगे फटाफट, मैं सबका कमेंट देखूंगा क्योंकि मैं पढ़ा चुका हूं तो रिवीजन जरूरी है थोड़ा बहुत। ये 95 डिग्री का जो एंगल है वो किस तरह का एंगल है बताइए। कमेंट सबके दिख रहे हैं मुझे, कोई दिक्कत नहीं, चलो ठीक है, कोशिश करना है। ये है deled_Maths, done, ठीक है। आशिता ने जवाब दे दिया है, दीपेंद्र जी ने बता दिया, समरीन, रुचि साख्या, गौतम पटेल, आरती चौधरी, उर्वशी वर्मा, सुप्रिया त्रिपाठी, प्रीति, फिजा खान और मिथिलेश। ठीक है, कोशिश करने में क्या जाता है। ये अधिक कोण है, 90 से अधिक है। अरे वो तो हमें भी दिख रहा है, हाँ? चश्मा भी लगाए दूठी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। टॉपिक और मुख्य पॉइंट क्या है? कल मैंने फार्मूले लिखवाए थे, कल मैंने आपको सूत्र लिखवाए थे कि भैया बाबू राजा लिख लो, इस पे हम लोग क्वेश्चन करेंगे। तो कुछ लोग तो लिखे थे और कुछ लोग लजा रहे थे, नहीं लिखे। तो नहीं लिखे तो वो जाने उनका काम। हाँ, एक ये त्रिभुज दिया है जो समद्विबाहु त्रिभुज है और इसकी दो भुजाएं बराबर हैं आपस में। ये 5 सेंटीमीटर है और ये भी क्या है, 5 है, और ये 8 सेंटीमीटर है। रियल में कितना है इससे मतलब नहीं है, ये हमारी तरफ से माना गया है। ठीक है, आप लोग ये बताओ मुझे कि इस त्रिभुज का अगर हम क्षेत्रफल निकालेंगे तो कितना आएगा? What is the area of this triangle, और किस तरीके से निकालोगे ये भी बता दो मुझे। चलो कोशिश करके देखो एक बार। कल मैंने सूत्र बताया था, तो कौन सा सूत्र इसमें लगेगा? पहले तो आप ये बताओ यहाँ पर सूत्र कौन सा लगेगा। कौशल्या मौर्य जी गुड इवनिंग। सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दीजिए आप। आइए देखिए साथियों, इसमें दो साइड बराबर हैं, एक अलग है, तो हम यहाँ पर मानेंगे। हाल यहाँ पर लिखिए, माना लिख लीजिए इसको, ए बी सी मान लीजिए तीनों भुजाओं को, ठीक है। क्या मानोगे? ए बी सी लिखिए। यहाँ ए बराबर चलो 5 सेंटीमीटर, बी बराबर भी 5 सेंटीमीटर और सी बराबर 8 सेंटीमीटर। इनके नाम भी हम लिख देते हैं ए बी सी, ठीक है, डन। अब समझना भाई समरीन, बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो ये तीन भुजाएं हो गई साथियों। इस तरह के क्वेश्चन में मैंने कहा था कि सबसे पहले आप इनके अर्ध परिमाप निकालेंगे। आप अर्ध परिमाप निकाल करके फिर त्रिभुज का जो क्षेत्रफल का सूत्र होता है हीरोन फार्मूला, उसको लगाएंगे और आंसर आएगा, ठीक है। आइए, तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम त्रिभुज का अर्ध परिमाप निकालेंगे। S equal half A plus B plus C, final में half A plus B plus C, ये 18/2, हाँ 5 5 10 8 18 इक्वल 9 सेंटीमीटर। यानी जो यस का मान आया कितना आया, 9 सेंटीमीटर। अब हम त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र लगाएंगे इधर साइड में, देख लो, ठीक है। त्रिभुज का क्षेत्रफल, ये फार्मूला आप सबको पता है, क्या है, अंडर रूट के अंदर में S into S minus A, S minus B, S minus C, ये क्या है, सूत्र है, ठीक है। मास्टर किंड जी बताइए, ठीक है, जल्दी करिए। अब इस फार्मूले में कौन कौन है जो मान रख लेगा भाई? कमेंट में सबका देख पा रहा हूं फोन में, कितने लोग हैं जो मान रख लेंगे? कितने लोग हैं जो इसके मान रख लेंगे? ये फालतू का कमेंट कर रहा है, इसे हाइड करो, फालतू वालों को ब्लॉक करो भाई, जो पढ़ रहा है सिर्फ उसी को रखो बस। चलो, तो यस का वैल्यू कितना है, 9 है, तो ये 9 माइनस ए का मान कितना है, बोलो फट से, फिजा खान कितना भाई? ए का मान यहाँ पे मैंने रखा था 5 है, यस माइनस बी, बी का मान भी 5 है, ए यस का मान 9 है, यस की वैल्यू क्या है, 9 आई है, और ये 9 माइनस 8 दिख तो रहा है यहाँ पे, सब्ट्रैक्ट कर लीजिए। 9 इंटू ये 4 हो जाएगा, इंटू ये भी क्या हो जाएगा 4 हो जाएगा, इंटू 1 हो जाएगा। 4 चौक 16, 16 नवैया भाई 9 चौक 36, 4 छंग 24, हासिल 2, 4 3 12 2 14, 144 आएगा। नीचे दिख रहा है ना 144 आएगा। इसका जब वर्गमूल करोगे तो प्लस माइनस में 12 आएगा। कितना आएगा? 12 आएगा। यहाँ पे फाइनल आंसर लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? 12 सेंटीमीटर स्क्वायर। सेंटीमीटर स्क्वायर इसलिए लिखेंगे क्योंकि क्वेश्चन में जो इकाई है वो सेंटीमीटर है। समझ में आया सभी को? बोलो फट से यस। लिख लीजिए, ये आपका सवाल था जिसका सलूशन हो चुका है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। जो लोग नहीं लिख पाए वो इसे थोड़ा सा मिटा मुटा के कर लेंगे। कुछ अभ्यास प्रश्न करवा देते हैं जिससे आप फटाफट जल्दी से जल्दी क्वेश्चन कर ले जाइए। चलिए अब इसमें भुजाओं में हम चेंजिंग करेंगे, बाकी सारे रूल आप खुद से करके मुझे आंसर बताएंगे क्योंकि अभ्यास प्रश्न जरूरी है। ठीक है, कोशिश करिए एक बार। हम मान लेते हैं कि ये भुजाएं 3 सेंटीमीटर हैं, ये भी 3 सेंटीमीटर है और ये आपका 5 सेंटीमीटर है। तो अब इसका जो क्षेत्रफल है वो कितना आएगा बताओ, कोशिश करके देखो एक बार, कितना आएगा? कितना आएगा जल्दी बोलो। चलो गौतम, रचना, समरीन, चलिए मैं बताता हूँ, टेंशन मत लीजिए। देखिए थोड़ा सा हम वक्त देते हैं कि आप लोग कोशिश कर लीजिए, नहीं तो मैं बता रहा हूँ। इसका भी 12 ही आएगा, इसका भी 12 आएगा। शॉर्टकट में करता हूं मैं इसको, ज़्यादा डिटेल में नहीं करूंगा। सबसे पहले हम यस का वैल्यू निकालेंगे। यस का वैल्यू निकालेंगे तो 3 3 6 धन 5, इसको ऐसे जोड़ेंगे तो यस बराबर जो आएगा 6 5 11/2 आएगा, याद रखना, ठीक है। अब यहाँ हम सूत्र लगाएंगे, यहाँ पर याद रखना एक चीज़ और, ये मान लो ए, इसको बी, इसको सी, कुछ भी आप ऐसे मान सकते हो। यहाँ पर मैंने माना है, चलो इनको ए मान लेते हैं, इनको बी, इनको सी। क्लियर? थोड़ा मैं इसको शॉर्टकट में कर रहा हूँ क्योंकि पहला क्वेश्चन मैंने डिटेल में किया था।
अंडर रूट यस, यस का मान 11/2 आया है। यस माइनस ए होता है तो यस का मान 11/2 माइनस ए का मान 3, यस माइनस बी होता है और यस माइनस सी। क्लियर? सभी को समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं? चलिए इनको हल करते हैं। ये हो जाएगा आपका 11/2, इनको आप 1 छिपा लीजिए, 11 एकम 11, 2 तिहाई 6, फाइनल में हो जाएगा 11 माइनस 6/2। इनको 1 छिपाइए, 11 माइनस 2 तिहाई 6/2। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इसमें नहीं। इन पे भी नीचे 1 करिए, 11 माइनस 10/2। कितना आएगा भैया जो आप लोग कर लिए हो? हाँ लक्ष्मी शर्मा, कुछ समझ में आ रहा है कि बस ऐसे हाय बाय हो रहा है? अब ये 11/2 इंटू इसमें से घटेगा तो 5/2 आएगा, हाँ ये भी 5/2 आएगा, ये आपका 1/2 आएगा। इनको आप हल करेंगे फाइनल में कितना आएगा भैया? देखो 2 दूना 4 दूना 8 दूना 16, बड़ा अजीब टाइप का आ रहा ना ये। और ये पचम 25, 11 से आप इसमें गुणा कर लीजिए। ज़्यादा लफड़ा होगा तो हम कुछ नहीं करेंगे, केवल उत्तर लिख देंगे बस। पहले तो देखो ये कटेगा क्या कोई, इसमें कुछ भी सिंप्लीफाई नहीं होने वाला है, क्योंकि ऊपर सभी संख्याएं अभाज्य दिख रही हैं और विषम संख्याएं हैं। नीचे भी संख्या अभाज्य ही है लेकिन सम संख्या है, ये आपस में कट नहीं रही है। तो पचम 25 और 11 से गुणा कर दीजिए, या 11 पचे 55, सबका मल्टीपल कर लीजिए। पचम 25 तो 11 पचे 55 का 5 हासिल आया 5, 11 दूना 22, 5 27 बटा 16। ये इसका आंसर लिख सकते हो आप। इसके आगे मुझे नहीं लगता इसमें कुछ होने वाला है। हाँ, दशमलव में आप निकालोगे करोगे तो कुछ हो सकता है, लेकिन इतना ही आप लिख दोगे आंसर, ज़्यादा लफड़ा नहीं करना है। वर्ग सेंटीमीटर। देखिए क्वेश्चन उलझ क्यों गया, ऐसा क्यों आ गया पता है? क्योंकि ये कोई क्वेश्चन था नहीं, मैंने इसको बनाया था। ऐसे क्वेश्चन आपके डीएलएड की परीक्षा में तो बिल्कुल नहीं आएंगे, सिंपल से आते हैं जो हल हो जाते हैं, जैसे मैंने पहला किया था। हृदयांशी कश्यप, सुप्रिया, गौतम पटेल, कुछ समझ में आया सभी को? फट से लिख लीजिए। जितने भी हमारे नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल देर ना करें। आगे बढ़ते हैं। चलिए, तो इस तरह के जितने भी सवाल हैं आप लोग उन्हें कर ले जाएंगे। एक और बताइए, इसमें जवाब आएगा। एक समबाहु त्रिभुज की भुजा 4 सेंटीमीटर है, सुनना, एक समबाहु त्रिभुज है, हाँ, अगर उसकी भुजा 4 सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा? आप लोग मुझे बताओ। चलो मैं यहां पर फिगर बना देता हूं, क्योंकि कल फार्मूला लिखवाया था तो आज सवाल करने पड़ेंगे, सवाल करने पड़ेंगे। ये समबाहु है कह रहा है, समबाहु का मतलब सभी भुजाएं बराबर हैं, 4 सेंटीमीटर है। हाँ बताइए, ये सभी 4-4 सेंटीमीटर हैं। बताओ भाई साहब कितना आएगा, जरा कोशिश कर लो एक बार। चलो कितना आएगा? 4 इंटू अंडर रूट 3। समरीन नोमनी, सॉरी नौमनी, इनका नाम है बड़ा अजीब टाइप का, मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ। ठीक है, जो भी है अच्छा है। ये तमाशा हो रहा है, इनका नाम भी अननोन है, कह रहे हैं ये क्या है सर, जानवर है, दिख नहीं रहा तुम्हें? ठीक है, आप लोग इसको कर लीजिएगा। कल मैंने फार्मूला भी लिखवाया था समबाहु त्रिभुज का, कल मैंने फार्मूला भी लिखवाया था, समबाहु त्रिभुज का लिखवाया था ना, एक छोटा सा सूत्र लिखवाया था, क्या था वो? √3/4 भुजा का स्क्वायर। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर √3/4 और भुजा का स्क्वायर, ये लिखवाया था। भुजाएं इसमें सब बराबर होती हैं तो ये इतना हो जाएगा, इंटू स्क्वायर का मतलब दो बार गुणा, एक थी चार कट गया तो कितना आया 4 इंटू अंडर रूट 3, 4 इंटू √3 आंसर हो गया, बस फाइनल डन, खत्म। समझ में आया सभी को? उर्वशी जी आया समझ में, महेंद्र आया समझ में, सलमान खान, सब पढ़ने लगे हैं का? ठीक है, तो आप लोग इस तरह के प्रश्न को कर ले जाएंगे। आगे ये त्रिभुज चैप्टर था, मतलब टॉपिक था, त्रिभुज हम खत्म कर देते हैं, क्वेश्चन तो करेंगे तो बहुत सारा है, त्रिभुज खत्म करते हैं। चलो अब नेक्स्ट आयत आता है, क्या आयत? कंसेप्ट ऑफ रेक्टेंगल, हेडिंग लिखिए कंसेप्ट ऑफ रेक्टेंगल। क्या आप लोगों ने आयत देखा है? आयत यानी रेक्टेंगल कौन से जानवर का नाम है, कौन कौन देखा है? देखे हो कि ना भाई?
आइए बताता हूँ। देखा है, देखने को तो बहुत कुछ देखा है, लेकिन अब मत देखो, अब सिर्फ इधर है देखो बस। चलो, ये क्या है? Rectangle. This is a rectangle means आयत। इसको लगाना मुझे दिख नहीं रहा है, फेंक दूं तब भी नहीं सही है, क्योंकि आगे चमक रहा है, लाइट बहुत ज़्यादा है। लाइट इसलिए जिससे थोड़ा गोरे गोरे दिखे। ठीक है, देखो मैंने कहा बहुत कुछ देखा है तो लोगों को मज़ा आ रही है, मतलब गलत ही सोच लेते हो। <clears throat> Rectangle, इनकी कुछ खासियत है। जैसे देखिए हम आपके सामने हैं तो हमारी भी कुछ खासियत है, मतलब आप समझ रहे हो, आपको तो सामने अच्छा ही है, अच्छा ही है दिख रही है, हम बहुत अच्छे हैं, पढ़ाते हैं, सीधे साधे लग रहे हैं। हम कितने खतरनाक हैं उसको हमारे दोस्त लोग जानते हैं जो हमारे अगल बगल हैं, उसको आप नहीं जानते हो। ये क्या है? ये हमारे प्रॉपर्टी है, गुण है, जिसे कहते हैं अवगुण। बचपन में सुना होगा, दादी लोग बोलती थी लड़कवा फलाना बड़ा अवगुनी है। अवगुनी का मतलब गलत प्रकार के गुण। वैसे क्या करना है, देखो पढ़ाएं क्या, वो कौन लिख रहा है अंबानी का सत्यानाश हो, मेरा नेटवर्क नहीं चल रहा है। अब भाई अंबानी का सत्यानाश होगा तो नेटवर्क तुम्हारा और ख़राब हो जाएगा। हाँ, तो रेक्टेंगल में क्या है, इसके प्रॉपर्टी के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। देखिए इसके कुछ गुण प्रगुण होते हैं, जैसे मैंने अपना बताया, हाँ ज़्यादा तो नहीं बताया लेकिन आप समझ गए होंगे। वैसे इसके गुण क्या है, सबसे पहला गुण ये है कि इसकी सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। इसकी सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर होती हैं, ठीक है। दूसरा गुण क्या है, दूसरा गुण है कि इसके प्रत्येक कोण 90 अंश के होते हैं। इसका प्रत्येक एंगल, चार एंगल इसमें है, कितने कितने के होते हैं, 90 90 के होते हैं, ठीक है। इसके और भी कोई गुण पर गुण है क्या भाई? इसको जो विकर्ण है ना, वो दोनों जो विकर्ण है वो आपस में लंबाई में बराबर होते हैं और बराबर बराबर समद्विभाजित भी करते हैं अगर उन्हें खींचा जाए तो। ये भी तो इसका एक पार्ट है ना। स्नेहा तिवारी, हाँ बहुत अच्छे, ठीक है, वेरी गुड। विनय, चलिए तो ये तो इनके गुण हो गए जो मैंने लिखवाया तो नहीं, लेकिन अब कुछ चीजें लिखवाऊंगा, ठीक है। इसकी परिभाषा जिनको लिखना है लिख लीजिए, जिनको इनकी परिभाषा या डेफिनेशन लिखना है वो लिख लीजिए। इसको इंग्लिश में रेक्टेंगल बोलते हैं, ई है, ई फॉर एलिफेंट, रेक्टेंगल लिखिए। वो चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं बराबर और समांतर होती हैं, वह चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं बराबर और समांतर यानी पैरेलल होती हैं, तथा जिसका प्रत्येक कोण 90 अंश का होता है, तथा जिसका प्रत्येक कोण 90 अंश का होता है, आयत कहलाता है, आयत कहलाता है। हो गया भाई। कौन है ये? सुल्तानपुर से है, मतलब मुझे जानता भी है का? हाँ, हैं बहुत से ऐसे लोग जिन्हें मैं नहीं जानता वो मुझे जानते हैं, अच्छी बात है। चलिए <clears throat> ये समझ में आया, आयत कहलाता है। अब इसके कुछ फार्मूले हम लिखवाएंगे छुटके छुटके से, हाँ, जैसे पेरीमीटर और एरिया, ठीक है। तो पहला लिखिए आयत का परिमाप। पहला क्या है इसमें? परिमाप। तो इनके फार्मूले तो बाद में लिखना, पहले तो ये समझो ये पेरीमीटर है क्या। पेरीमीटर है क्या? इसे इंग्लिश में शायद पेरीमीटर ही बोलते हैं। परिमाप, चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं, याद रखना। बाकी कोई तुम्हें सूत्र याद है या नहीं याद है, ठीक है। किसी भी त्रिभुज या चतुर्भुज में आप ऐसे समझ लो कि चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। किसी बंद आकृति की चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहा जाता है। यानी अगर हमें इसका रेक्टेंगल निकालना है तो इसकी साइड जो भी दी गई होंगी सबको जोड़ लीजिए, वो क्या होगा? परिमाप हो जाएगा। क्या हो जाएगा? परिमाप। यानी हम कह सकते हैं मोटा मोटा इसका जो सूत्र होता है वो कुछ ऐसा होता है, ये लाफार लंबाई, लंबाई धन लंबाई धन चौड़ाई और धन चौड़ाई। इसका मतलब लंबाई और चौड़ाई है, कुछ और मत समझना, ठीक है। चलो ये सूत्र है। आप कहोगे ये कौन सा सूत्र है? ये कौन सा सूत्र है, कितना खतरनाक। देखिए इसमें लंबाई दो बार है, मैं फार्मूला बना के दिखा रहा हूं, रटना नहीं है। तो लंबाई लंबाई जोड़ेंगे तो 2 इंटू लंबाई हो जाएगा भैया, ये जुड़ गया, और धन 2 इंटू चौड़ाई हो जाएगा, हाँ, क्योंकि दो बार है। अब इसमें दो कॉमन ले लेंगे तो ये लंबाई धन चौड़ाई बचेगा। इसलिए हम कहते हैं कि जो आयत का परिमाप होता है वो 2 इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। समझ में आया ना?
परस्पर, हाँ ठीक है, ओके क्लियर। आगे बढ़े। अब क्या है, अब परिमाप समझ गए सभी, किसी को कोई दिक्कत नहीं? नहीं। अब अगला इसका जो सूत्र है वो है क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल। पहले तो ये समझ लीजिए what is area. Area क्या होता है? किसी भी बंद आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उस आकृति का क्षेत्रफल कहते हैं। किसी भी बंद आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उस आकृति का क्षेत्रफल कहते हैं। समझ रहे हो ना? यानी इस फिगर में जितना ये जगह घेर रखा है वही इसका एरिया है। जैसे आपने सुना होगा, जैसे आपका कमरा जहां आप लोग पढ़ रहे हैं, हाँ सब लोग जहां पढ़ रहे हैं कमरे में ही पढ़ रहे हैं ना, अपने पढ़ने वाले सोने वाले ना, कोई बाथरूम वगैरह में तो नहीं पढ़ रहा है ना? अब कुछ लोग कहेंगे ऐसा क्या बोल रहे हो भाई, होती है कभी कभी सिचुएशन, पढ़ने वाले कहीं भी पढ़ सकते हैं। चलिए सुनिए पहले। <clears throat> नहीं नहीं, जो है हम देख नहीं रहे किसी को कहाँ है, सुनो पहले। तो जहां पर आप पढ़ रहे हैं, जहां पर आप बैठे हैं, चारों तरफ दीवार होंगी, दीवार होंगी ना, तो जो कमरे में जगह है वही क्या है, उस कमरे का क्षेत्रफल है। समझ में आया ना? वो क्या है, आपके कमरे का क्षेत्रफल है। जैसे किसी का प्लाट वगैरह लोग लेते हैं, जमीन वगैरह लेते हैं, तो क्या कहते हैं कि भाई इतना वर्ग मीटर है, इतना वर्ग स्क्वायर है, सुने हो ना? तो वो क्या होता है, उस प्लाट का क्षेत्रफल होता है। समझ में आया ना? क्या होता है, प्लाट का क्षेत्रफल होता है। तो आप समझ गए मेरी बात क्या कहना चाहता हूं। किसी भी आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उसका क्या कहते हैं, क्षेत्रफल कहते हैं। इसका सूत्र क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई और चौड़ाई का गुणा करके क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। ठीक है, क्या करेंगे, लंबाई चौड़ाई का मल्टीपल करके क्षेत्रफल निकाल लेंगे, तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा लंबाई गुणे चौड़ाई। समझ में आया? हो गया। एक और लिख लीजिए, विकर्ण। अगर आयत का विकर्ण निकालना है, लंबाई चौड़ाई दी गई है, तो दोनों का स्क्वायर करके जोड़ के वर्गमूल निकाल देंगे बस। लिख लीजिए, लंबाई का स्क्वायर धन चौड़ाई का स्क्वायर, दोनों का वर्गमूल कर देंगे बस। क्लियर? विकर्ण मतलब डायगोनल, विकर्ण को इंग्लिश में डायगोनल बोला जाता है। ठीक है। और जो खूब बातचीत कर रहा है ना, इनको भाई हटाओ फटाफट, इनको हटाओ, ये तो दूसरा जुगाड़ लगाने आ गया। यहाँ कोई और दूसरी सेटिंग मत बनाओ भाई, चलो यहाँ निकल लो, निकल लो, निकल लो यहाँ से, चलो पको पको पको, डिस्टर्ब नहीं, सिर्फ पढ़ाई करिए, निवेदन है आप लोगों से, हाँ पढ़ाई करिए, क्योंकि उम्र जो है ना, ये अवस्था ज़्यादा हो चुकी है, पढ़ाई लिखाई की हो चुकी है, अब बच्चे नहीं आप लोग, कुछ दिन बाद बच्चे वाले होने वाले हैं, तो आप पढ़ाई कर लीजिए।
सुधर जाइए हमारे जैसे। हाँ चलिए, ये हो गया, ये आप लोग लिख लिए। अब इसी का थोड़ा सा बगल में चित्र बना लीजिए। देख रहे हैं ये क्या है, मजा आ रही ना। ये है वर्ग, जिसे बोलते हैं स्क्वायर। ये क्या है, स्क्वायर। इसका जो फार्मूला है बिल्कुल इससे मिलता जुलता एकदम सेम टू सेम है, क्योंकि परिभाषा तो वही होती है, इसमें कुछ अलग तो होता नहीं है, तो एकदम वैसे ही होता है। कैसे, देखो भैया, परिमाप मैंने कहा था कि चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप बोलते हैं, चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप बोलते हैं। क्योंकि इसकी चारों भुजाएं आपस में इक्वल होती हैं, हाँ क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। तो अगर चारों भुजा हम जोड़ेंगे, मान लो कि मैंने भुजाओं को ए मान रखा है, ए मान रखा है ना, तो चारों भुजा जोड़ेंगे तो क्या होगा परिमाप, कोई बताएगा क्या होगा? भैया चार बार ए ए ए जोड़ोगे तो 4a हो जाएगा। क्या कुछ मैं ज्यादा तेज तो नहीं चिल्ला रहा हूँ? 4a हो जाएगा ना। और ए क्या है, भुजा है, तो हम कह सकते हैं चार गुणे भुजा। क्या कह सकते हैं, चार गुणे भुजा, यानी वर्ग का परिमाप बराबर 4 इंटू साइड। समझ में आया ना? ओके चलो अगला है इसमें क्षेत्रफल। देखिए सूत्र आपको याद एक को नहीं करना है, याद एक को नहीं करना है, याद तुम्हें उसी को करना है जिसको याद कर रहे हो। पढ़ाई वढ़ाई वाला चीज याद नहीं करना है। एक चीज और बता दें, कभी कभी कुछ लोगों के सवाल आते हैं, अगर आप जिंदगी में किसी को भूलना चाहते हैं या कोई चीज कोई घटना भूलना चाहते हैं तो आप उसे कभी नहीं भूल सकते हैं। समझ रहे हो ना? अगर आप भूलना चाहते हैं तो कभी नहीं भूल सकते हैं। हाँ, आप एक काम कर सकते हैं, अपने आप को आप कुछ इंटरेस्टेड कार्यों में बिजी रखेंगे तो ज़रूर भूल जाएंगे, क्योंकि जो माइंड है ना वो एक साथ में एक ही तरफ सोच सकता है, एक ही तरफ लग सकता है। अगर आप सिर्फ बैठे हैं सब कुछ छोड़ के कि आज भूल जाएंगे तभी कुछ करेंगे, तो आप कभी नहीं भूल पाएंगे। आप किसी काम में बिजी हो जाइए जिसमें आप कर सकते हैं अच्छे तरीके से, फिर देखिए सब भूल जाएगा। समझ रहे हैं ना? खुद को बिजी रखो। तो क्षेत्रफल के बारे में बात करें, मैंने कहा कि किसी भी बंद आकृति द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उस आकृति का क्षेत्रफल कहते हैं। तो इसमें जितना ये स्पेस है यही क्या इसका एरिया है। इसमें मैंने लंबाई चौड़ाई का गुणा किया था, क्षेत्रफल आया था। इसमें भी लंबाई चौड़ाई का गुणा करेंगे तो क्या आएगा, क्षेत्रफल आएगा। लंबाई चौड़ाई का गुणा करेंगे क्या आएगा, क्षेत्रफल आएगा। तो भैया लंबाई चौड़ाई इसमें सब बराबर है, तो इसलिए हम कह सकते हैं भुजा का स्क्वायर हो जाएगा। क्यों भाई, भुजा गुणे भुजा, भुजा का स्क्वायर हो गया।
समझ में आया ना? ये कोनो गधा बोला दारू पीने से भूल जाता है। अबे भाई सुधर जाओ, संभल जाओ। हाँ हाँ, कुछ लोग करते हैं ऐसे, पक्के आशिक होते हैं जो खतरनाक धोखा खाते हैं तो दारू शराब पीने लगते हैं। लेकिन आप ये सोचो कि अगर कोई आपका होता तो पहली बात तो वो जाता ही नहीं, या फिर आपको धोखा देता ही नहीं। और दूसरी बात, अगर वो आपका था ही नहीं तो फिर गम किस बात का? समझ रहे हो कि नहीं? तो किसी से उम्मीदें कम करो, उम्मीदें हमेशा दुख देती हैं। उम्मीदें खुद से करो, दूसरे से नहीं। और तुम चाहो कि अगला जब हम बोलेंगे तभी खाना खाएगा, जब बोलेंगे तभी बाथरूम जाएगा, जब बोलेंगे तभी नहाएगा, तो वो कहाँ इतना कर पाएगा, मतलब वगैरह वगैरह। समझ रहे हो ना ये चीज़? भाई बिना यादव को थोड़ा देर के लिए आप रोक दीजिए, क्योंकि बिना यादव काफ़ी परेशान कर दिए हैं। उर्वशी जी बोल रही हैं कि बहुत एक्सपीरियंस है। भाई देखो, मतलब क्या ज़माना आ गया है, क्या ज़माना आ गया। मतलब अगर आप किसी की स्टोरी या कुछ चीज़ें बताइए तो लोग उसमें अनुभव खोजने लगते हैं। सही बात है, चलो कुछ भी मान लो। तो ये क्षेत्रफल का हो गया। इसमें एक और क्या था भाई, और तो कुछ नहीं था, जाने दो, हटाओ। अब चलिए आगे क्या करना है, <clears throat> इसको आप लिख लीजिए, जिनको लिखना है मैं मिटा रहा हूँ। ये सब कितना मजा ले रहे हैं भाई। हाँ, एक विनय नाम का आ गया इसमें खेला बन के। कोनो कह रहा है मार विनैया का, मार मार, कोनो कह रहा है गाली दे गाली दे। भाई ऐसा ना करो, पढ़ लिख लो आप लोग। ऑफलाइन में अगर रहते तो क्या होता, ऑफलाइन में इसीलिए मैंने ऑफलाइन बंद कर दिया, इसी लफड़ा की वजह से। रोज लड़की लड़का का लफड़ा ही होता रहता है, तो क्या करें। <clears throat> Master पढ़ाएंगे कि लड़की लड़का का लफड़ा पकड़ेंगे, शांत करेंगे। हाँ योगेन जी <clears throat> चलिए कमेंट अब कम देखेंगे, अब हम बात करते हैं कुछ और आगे। हेडिंग डालिए, आयत की विशेषताएं। <clears throat> लिखिए आयत की विशेषताएं, आयत की विशेषताएं। हेडिंग डालिए आयत की विशेषताएं। भाई कॉमेडी मौज आए हैं कि नहीं आज? ये खतरनाक आदमी का नाम है जो कॉमेडी मौज में बोलता हूँ रोज रोज, आप सुनते होंगे। आए हैं तो बोलिए एक बार कि हाँ हम हैं। लिख रहे हैं आयत की विशेषताएं। नंबर 1, नंबर 1 लिखिए, आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है। लिख लीजिए जिनको पढ़ना है। Properties of rectangle, properties of rectangle लिखिए। आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है। लिख भी रहे हो भाई कि मैं फालतू चिल्ला रहा हूँ, नहीं बोलेंगे। दूसरा लिखिए, आयत के आमने सामने की भुजाएं आपस में बराबर एवं समांतर होती हैं। आयत की सम्मुख भुजाएं आपस में बराबर एवं समांतर होती हैं। तीसरा लिखिए, लिख रहे हैं कि धीरे धीरे बोलें, मतलब रुक रुक के। आयत के आमने सामने के शीर्षों को मिलाने वाली रेखाएं विकर्ण कहलाती हैं। आयत के आमने सामने के शीर्षों को मिलाने वाली रेखाएं विकर्ण कहलाती हैं। हे ये रेखा, ये इधर देखा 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 हो देखा हो, ये रेखाएं कौन सी? ये थोड़ा गड़बड़ बन गया है। ए सीधा हो जा रे, सीधा हो जा, सीधा हो जा, बेइज्जती ना करा भाई, चल सीधा हो गया ना। ये आमने सामने की जो इन्हीं को क्या बोलते हैं? विकर्ण बोलते हैं। समझ गए ना। अगला, आयत के विकर्ण, चौथा नंबर लिखिए, आयत के विकर्ण बराबर होते हैं एवं एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। विकर्ण मतलब डायगोनल इंग्लिश में बोलते हैं। आयत के विकर्ण बराबर होते हैं एवं एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। देखिए, अगर आप btc वाले स्टूडेंट हैं, डीएलएड वाले, तो आपको सीरियसली पढ़ना चाहिए, क्योंकि जिंदगी के आप ऐसे पड़ाव पे चल रहे हैं ना, पढ़े लिखेंगे नहीं तो कुछ होने वाला है नहीं। ये जो थोड़ा मोड़ा इधर उधर का चक्कर कुछ दिन चलता है ना, बाद में ये चलता नहीं है। तो अगर इसे लंबे टाइम तक चलाना है तो कामयाब बनिए, बनिए, समझ रहे हैं ना, कामयाब बनिए। उसके लिए पढ़ना लिखना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। <clears throat> हो गया, तो इसको आपने लिख लिया पूरा सब। अब हम इस पर कुछ क्वेश्चन भी करेंगे। क्या करेंगे? कुछ क्वेश्चन भी करेंगे। उसके पहले बीच में आपको एक बात बता दें, आप लोग कोई भी सेमेस्टर, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ semester complete course PVR study application download करके जल्दी से जल्दी ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि PVR study app में पूरा फुल कोर्स दिया गया है। हाँ, आप जाके वहाँ पे देख लीजिए।
रंजना सिंह बोल रही कि पढ़ लो, मौका है, बाकी सब धोखा है। अब हम कुछ बोलते हैं तो ये लोग बोलते हैं कि एक्सपीरियंस है। अब अगर ये लोग कुछ बोलें तो इसका मतलब इन लोग को भी एक्सपीरियंस। चलिए फिलहाल जो भी है बातें होती रहेंगी। बातें भी ज़रूरी हैं क्योंकि अगर बातें नहीं होंगी तो फिर नींद आती है, और नींद आता है तो क्या होता है आपको पता ही है। ये x metre है, ये 12 मीटर है, ठीक है। अब सुनो, अगर इनके नाम हम ऐसे रख दें ए बी, इधर एक इधर है, इधर है लिख दो ए बी सी डी, ठीक है। ये बताइए कि अगर इसमें बी सी 12 सेंटीमीटर है, मीटर में है, बी सी 12 मीटर है, तो ए डी कितना होगा? ए डी कितनी होगी? अरे बोलो बक्को, कुछ तो बक्को भाई। अगर सी डी एक्स मीटर है तो ए बी कितना होगी? भाई सिंपल सी बात है, बराबर बराबर है, शुरू में यही तो चिल्लाया हूँ, सब कोई जानता है। हमें इसका क्या करना है? हमें इसका पहले तो क्षेत्रफल निकालना है। क्या निकालना भाई साहब? क्षेत्रफल निकालना, एरिया। लेकिन इसमें कुछ दिया भी है। क्या दिया है? इसका क्षेत्रफल दिया है 240 वर्ग मीटर, तो इसकी लंबाई बताओ कितना आएगी? क्या आप लोग कर लेंगे? लंबाई बताओ कितना आएगा, कैसे निकालेंगे? भाई सिंपल सी बात है, हमने पढ़ा है कि आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है, क्या होता है? आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। क्यों भैया, यही तो होता है, कुछ और होता है? यही होता है ना। और चूंकि इसमें क्षेत्रफल दिया है तो क्षेत्रफल हम 240 रख देंगे, तो ये हो जाएगा 240 बराबर लंबाई यानी x, चौड़ाई यानी 12, तो ये 240 बटा 12 बराबर x, 12 से काट दो यानी 20 बराबर x। कहने का मतलब 20 मीटर। कितना आ गया? 20 मीटर। सबसे पहला जवाब कौन दिया है भाई? इतने खतरनाक लोग हैं जिनका नाम है उर्वशी वर्मा। उर्वशी वर्मा का सबसे पहला जवाब था, गौतम पटेल का दूसरे नंबर पर था, और तीसरे पर कौन था? प्रियंका सिंह। बहुत अच्छे, ठीक है। चलिए कोशिश करते रहिए, कोशिश करते रहिए, कोशिश करते रहिए। अच्छा एक बात और बताओ, ए भाई रुक जाए एक मिनट, एक मिनट। अगर ये क्षेत्रफल आपको कुछ और दिया होता तब का होता?
अगर ये क्षेत्रफल 720 वर्ग मीटर होता तब कितना आता, बताइए। अगर ये क्षेत्रफल 720 वर्ग मीटर होता, वर्ग मीटर लिख रहा हूं तुम्हें दिखाई पड़े या नहीं, तब कितना आता इसकी लंबाई? विक्रांत, अफनेहा सिंह, बताइए। आरती चौधरी, बोलिए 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 बोलिए। सबसे पहला और सही जवाब जो दिया है उनका नाम है उर्वशी वर्मा। अब कुछ लोग बोलेंगे हाँ इन्हीं का नाम का है बोलते हो बार बार, कुछ बात है का? बात इतनी सी है कि इनका जवाब सबसे पहले में दिख रहा है, बस, और कोई बात नहीं। ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। कोशिश कर रहे हैं बहुत से बच्चे, तो कोशिश कर लीजिए। देखो इसको मैंने लिखा का है, मैंने खुद दिमाग में मल्टीपल किया कि भाई 12 का गुणा कर लो, 60 में गुणा करेंगे तो 720 आ जाएगा। मैंने 60 में मल्टीपल किया था, हमें तो पता 60 आएगा। कितना आएगा? 60 आएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो इस तरह के क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे। ये है आयत, ये क्या है? आयत है। इसमें ज़्यादा कुछ लंबा चौड़ा तो करना है नहीं, छोटे छोटे क्वेश्चन है, छोटे छोटे टॉपिक है। इस तरह का सब कर लेंगे ना आप लोग अब। बड़े बड़े क्वेश्चन इसमें हम करवा भी नहीं सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन लिखेंगे तो टाइम लगेगा। बड़े क्वेश्चन हम एक दिन में करवाएंगे, क्वेश्चन टाइपिंग करवाएंगे, उनको आपको स्क्रीन पर दिखाएंगे, फिर हल करवा देंगे। ठीक है। एक और बताइए, एक आयत का विकर्ण ज्ञात कीजिए जिसकी संलग्न भुजाएं 12 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर हैं। बताइए, एक आयत का विकर्ण ज्ञात कीजिए जिसकी संलग्न भुजाएं ये 12 मीटर मान लो और ये 5 मीटर है। इसका ये निकालना है, AC और BD, ये दोनों निकालना है। चलो बताओ कितने लोग कर लेंगे? प्रियंका सिंह जी बहुत बहुत धन्यवाद एंड बहुत बहुत welcome. लेकिन चैनल सब्सक्राइब करके रखिए जिससे कल भी आप पढ़ पाएँ। ये क्लास रेगुलर सप्ताह में 3 दिन होती है PVR study Allahabad channel पर, सोमवार, मंगलवार और बुधवार को। सोमवार, मंगलवार और बुधवार को रात 10 बजे से डीएलएड का फर्स्ट सेमेस्टर होता है। बाकी अगले 3 दिन आप इसे रिवीजन भी कर सकते हो। ठीक है, 13 सेंटीमीटर आ रहा किसी का, ट्राई कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, सही बात है, 13 सेंटीमीटर आएगा।
क्योंकि मैंने अभी अभी आपको विकर्ण का सूत्र बताया था कि भैया बाबू राजा विकर्ण बराबर यानी डायगोनल इक्वल ये लेंथ का स्क्वायर प्लस ब्रॉड, इंग्लिश में क्या बोलते हैं ऐसे कुछ ना, स्क्वायर वर्गमूल के अंदर। लंबाई 12 दी गई है, इसका स्क्वायर कर दो, चौड़ाई 5 दी गई है, इसका स्क्वायर कर दो भैया, वर्गमूल निकाल दो। ये 144 प्लस ये 25, ये कितना हो गया 169 हो गया। इसका वर्गमूल करोगे तो 13 आएगा, यानी 13 मीटर, 13 मीटर। समझ में आया ना? आया समझ में? इस तरह के आप लोग विकर्ण वाला भी कर ले जाएंगे। जितने बड़े बड़े क्वेश्चन हैं मैं एक भी नहीं करवा रहा हूं, क्योंकि बड़े बड़े क्वेश्चन लिखने पड़ेंगे, लिखेंगे तो टाइम बीत जाएगा। उनको हम एक दिन में सब करवाएंगे। थोड़ा दिल थाम के आना, खाना पीना खा के, सतुआ पिसान लेके, जिससे कि बड़े बड़े क्वेश्चन के लिए थोड़ा सा हिम्मत आ सके। हाँ, मतलब इतना बड़ा क्वेश्चन भी नहीं है डीएलएड में कि हाँ पसीना पसीना हो जाए, ऐसा नहीं है, छोटे छोटे। तो टाइम भी मुझे लगता हो गया है, टाइम भी हो गया, बंद किया जाए। फिर आप लोग एक मिनट में जल्दी से फट से बताइए, क्लास आज की ख़त्म हो गई। क्या आपको पता है ये क्लास रात 10 बजे से रोज़ होती है? सप्ताह में 3 दिन आगे पढ़ाया जाता है, बाकी 3 दिन रिवीजन होता है। अगर पता है तो बताइए यस, जिनको नहीं पता था वो नो लिख के कमेंट करें जल्दी से। एक दूसरा बात और, आपकी क्लास प्रयागराज उत्तर प्रदेश से चलती है, आप कौन से ज़िले से हैं और कौन से राज्य से हैं? कोई अपने गांव मोहल्ला पड़ोसी का घर का नंबर या नाम नहीं लिखेगा, ठीक है? सिर्फ जिला और राज्य, ओनली डिस्ट्रिक्ट और स्टेट बताइए। थोड़ा सा तसल्ली मिलती है कि हाँ आप लोग टेक्नोलॉजी का भरपूर फ़ायदा उठा के अच्छा काम कर रहे हैं। बाकी तो लोग मोबाइल में क्या देखते हैं आपको पता है, 95% लोग ऐसी चीज़ देखते हैं मोबाइल में कि जो नहीं देखना चाहिए। आप भी सर्च कर लेना गूगल पे, पता चल जाएगा आंकड़ा। पढ़ाई वाले आप देख रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, आप अच्छे बच्चे हैं, मतलब बच्चे हैं या जो भी हैं। हाँ, तो इसमें कमेंट बहुत सारे आने लगे। एमपी के डिस्ट्रिक्ट ग्वालियर से रूपेश जी जुड़े हुए हैं, और दीपिका बनारस से हैं, शिवम विश्वकर्मा जी प्रयागराज से हैं, रंजना सिंह मथुरा उत्तर प्रदेश से हैं, बस्ती से अनुपम मौर्य हैं, रीमा सिंह मऊ उत्तर प्रदेश से हैं, कानपुर देहात से हृदयांशी कश्यप हैं, सीतापुर से अंजलि वर्मा हैं, इंदौर यानी मध्य प्रदेश से विक्रांत जी हैं, कानपुर से हैं उर्वशी जी, प्रीति क्रेशन यूपी सुल्तानपुर से हैं। भाई सुल्तानपुर में कहाँ से हैं आप? क्योंकि सुल्तानपुर में हमारा भी होम टाउन है। अब पता नहीं, बहुत से बच्चे हैं सुल्तानपुर से, फ़िलहाल मैं ज़्यादा जानता भी नहीं हूँ। कुछ तो एक दिन एक लड़का फ़ोन किया था, हमारे गांव के बगल ही गांव का था, तो मैंने बताया तो कह रहा अरे सर हमारा घर तो आपके गांव से थोड़ा दूर पे है। हमने कहा पता नहीं, मुझे मालूम नहीं।
ठीक है। शिल्पा भी प्रयागराज से हैं और माहिरा पंडित यूपी से हैं, दीपिका भी बताया मैंने एक बार, योगेंद्र मैनपुरी से हैं, बांदा से, ठीक है। तो मैंने समझ लिया फिलहाल। अमहट, अच्छा सिटी से, ठीक है। तो फिलहाल आज का मुझे लगता है कि सेशन ख़त्म करना चाहिए। और अब नाम पढ़ेंगे तो बहुत सारे लोग हैं, बहुत जगह से हैं, माफ़ी चाहते हैं जिनका नाम नहीं बोल पाए। टाइम फालतू लग रहा है, बाद में लोग देखेंगे तो गरियाएंगे, फालतू का नाम बोले जा रहा है, पढ़ा नहीं रहा है, तो इसलिए बंद करते हैं।